दोस्तों, LearnBasics में आपका बहुत बहुत स्वागत है, मैं हूँ विश्वे, तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि MS वर्ड में थिसॉरस कैसे यूज कर सकते हैं, और इसका क्या काम होता है, ठीक है, तो देखिए, थिसॉरस का काम होता है किसी वर्ड से नाउन, एड्जेक्टिव, और वर्ड का पता लगाना, यानि कि उस वर्ड से रिलेटेट कितने तरीके के नाउन हो सकते हैं, कितने तरीके के अड्जेक्टिव हो सकते हैं, कितने तरीके के वर्ड हो सकते हैं, ठीक है, तो चलिए यह यूज करके देख लेते हैं, तो पहले अब Thesaurus open हम दो तरह से कर सकते हैं, पहला shift के साथ आप F7 दबा के भी कर सकते हैं, और दूसरा option है, यहाँ पर review option दिखा होगा आपको ओपर, तो यहाँ सबसे इसको enlarge कर देता हूँ, यहाँ सबसे फर्स्ट में जाएंगे, तो यहाँ सबसे पहला spelling and grammar है, दूसरा research है, तीसरा use करना चाहते हैं, तो सबसे पहले मालीच हम home को select कर लेते हैं, यह दिखिए home select हो गया, अब simple आप shift के साथ 7 जैसे ही press करेंगे, आप right hand side में देखेंगे, इसके details सारी आ गई यहाँ पर, ठीक है, यह देखिए, अब देखिए, इससे house से related, यतने तरीके के noun है, house, residence, building, adobe, habitat, जितने तरीके के noun हैं, आपको one by one दे रहा है, यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद यह देखिए, adjective का भी option दे रहा है, तो basically यही काम होता है, मलाब आपको समझना होता है, वगर आपको जानना है कि इस कितने तरीके का options आपके पास हैं, तो यह सारी details आपको maximum possible details आपको यहाँ provide करा देता है, ठीक है, उसके हसाब साब इसको use कर सकते हैं, use करना भी बहुत easy है, simple जैसे माल लीजिए, आपको residence use करना है, home की जगे है, तो simple यहाँ देखिए, यह drop down बना हुआ है, मैं तो से इनलाज कर दू, इस पर click करिए, तो यहाँ साब direct insert भी कर सकते हैं, और copy भी कर सक सकते हैं, तो जैसे माल लीजिए, आपके बस कोई sentence है, और आप वहाँ पर home use कर रहे हैं, उसके जगें आप कोई और word use करना चाहते हैं, तो वह भी direct यहीं से use कर सकते हैं,